बड़ी खबर लखनाउ से आ रही है सीधा लखनाउ की खबर का रूप करेंगे जिन को अस्पिताल में भरती करवाएगा है इलाज के लिए सीथापुर नशनल हाईवे के पास का ये पूरा मामला बताया जा रहा है आप तस्वीरों में भी देख सकते हैं कि जो बस थी जो दोनों बसे हैं उनकी जो आमने सामने के टक्कर हुई है आप ये देख सकते हैं कि कैसे एक जो बस है ये कांच आगे का टूटा हुआ है वहाई दूसरी तरफ जो स्कूल बस है वो खड़ी है आप ये देख सकते हैं इन दोनों बसों में आमने सामने के टक्कर हुई है और इन बसों की टक्कर के चलते जो 35 बच्चे में सवार थे उन में से 6 बच्चों को चोटे आई हैं 6 बच्चे इस पूरे मामले में घायल बता जा रहा है सीतापुर हाईवे के पास का ये पूरा मामला बताया जा रहा है यही वो दोनों बसे हैं जिनमें तक्कर हुई है तक्कर के बाद छे बच्चे गायल हुएं छे बच्चों को अस्पताल में तुरंट एडमिट कराए गया है इलाज के लिए